मुश्कार दोस्तों स्फवागत है हमारे यूट्युब चैनल पर जपान देश के संस्किर्टि के बारे में आज हम आपको पूरी ज़िनकरी देने वाले हैं हम आप सबको बता दे कि एक ऐसे देश के बारे में आज हम बात करेंगे जिसको जपान कहा जाता है अपने संस्किर्थी और अपनी तकनीक में पूरे विश्व में विश्वासनी है यहां के लोग ने अपनी मेहनत के बलबूते पे रही अपने देश के विश्व के सकती साली देश पर नाम जोड़ा है हम आपको बता देगी आज जपान देश की संस्क्रिति और जपान की पूरी जानकारी के तहरत हम आपको बता देगी एशिया पहला सबसे समंदरी देश बना था जपान देश इतना छोटा देश से जहां खरगोस की तरह है लोग इतने छोटे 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 देश में GTP 5 डॉलर से भी ज्यादा है जो इसको दुनिया से तीसरी सबसे बड़े एकनौमी बनाती है आये जानतें जपान के संस्कृति के बारे में हम आपको बता देगी जपान के रहन सेहन के बारे में जपान की तीन बड़े शहर टोक्यो ओसाका और नागोया ये जपान की संख्या के हिसाब से सबसे बड़े शहर है जिन में टोक्यो 3.5 करोड जनसंख्या और उसका 1.8 करोड और नकायो जहां शहर 1.1 करोड की जनसंख्या है इन सहरों की जनसक्या जपान की कुल अबादी की आदि मानी जाती है जपानी लोगों को इन बड़े शहरों में घर मिलने काफी मुस्किल हो जाते हैं क्योंकि जपान एक संस्पोन भूमी का देश है इसलिए ये एक फार्व भी कहा जाता है जहां कि ये देश खरगोश की तरह है अगर आप बात करो जपान के ठक्यों में रहने वाले होटल की तो आपको बता दे कि बैट जितनी जगे के लिए आपको भारी राशी खर्च करनी होगी आप सब क्या कहने जपान के खेल और फैक्ट्स के बारे में अपनी राए हमें कमेंट में जरूर दे अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेक शूर वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कर दे